Subscribe to my YouTube channel for a range of fun content and hit the bell icon so you never miss an update. नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, वणकम और जय हिंद दोस्तों। कैसे हैं आप सब आज के दिन? दोस्तों, एक परिवार क्या होता है? यही ना कि वो लोग जो आपसे प्यार करते हैं, आपको स्वीकार करते हैं, आपको जज नहीं करते। एक माहौल जहां सभी सदस्य एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं फाइनेंशियली, इमोशनली। और क्या यह सच नहीं है कि एक परिवार का प्यार अनकंडीशनल होना चाहिए? दोस्तों, इस दुनिया में सबसे कॉमन दो किस्म के परिवार होते हैं, Nuclear और जॉइंट। Nuclear फैमिली का मतलब है एक माता, एक पिता और उनके बच्चे। JOINT फैमिली का मतलब हुआ उन्हीं परिवार के सदस्य के साथ उनके माता पिता, यानी कि नाना नानी, दादा दादी और फिर चाचा चाची, मामा मामी, कजन्स वगैरह वगैरह, सभी एक छत के नीचे या आसपास के घर में। वेस्टर्न कंट्रीज में तो Nuclear फैमिलीज होना बहुत ही कॉमन है। पेरेंट्स के अपनी एक लाइफ होती है, वो अपनी लाइफ के बारे में बात करते हैं। इंडिया में आमतौर पर अगर आप किसी माँ बाप से मिलो तो ज्यादातर वो अपने बच्चों के बारे में बात करते हैं या पोता पोती के। लेकिन बाहर जितना कि मैंने देखा है यूएसए में कुछ साल रहकर और काम के सिलसिले में इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड घूमकर, ये बहुत रेयर होता है। वेस्टर्न देशों में आदमी और औरत साठ पैंसठ साल में भी अपने बारे में बात करते हैं और ये बड़ा अनकॉमन सा है कि पेरेंट्स और बच्चे साथ में रहे, जनरली स्पीकिंग। मतलब हाई स्कूल के बाद कॉलेज के समय ही उनको टाटा बाय बाय करते हैं। और अनलाइक इंडिया, जहां घर से कॉलेज के लिए कहीं दूसरी शहर में शिफ्ट हो भी गए तो डिग्री मिलने के बाद बच्चे बहुत बार वापस मां बाप के पास आ जाते हैं। और क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि आप में से काफी व्यूअर्स इंग्लिश मूवीज और सीरीज देखते होंगे, तो वहां भी हमने हार्डली ऐसा कुछ देखा है। बिग बैंग थियरी जैसे पॉपुलर टीवी सीरीज में हावर्ड का इसीलिए मजाक उड़ाया जाता है क्योंकि वो अपनी मां के साथ रहता है। मगर इंडिया में तो आप कभी किसी का मजाक नहीं उड़ा सकते इस बात पे। और वेस्टर्न मूवीज और टीवी शोज में दिखाया भी गया है कि कैसे लोग अपने मदर फादर के मजाक उड़ाते हैं, मगर फिर इंडिया में यह नहीं होता। तो इस nuclear family versus joint family के प्लस और माइनसेस क्या हैं, इस बारे में मैं खुद के जो एक्सपीरियंसेस है मैं आपको शेयर करूंगा आपके साथ आज। एक JOINT फैमिली में आप कभी अकेले नहीं होंगे, हमेशा आपके साथ कोई होगा आपकी मदद के लिए, आपके केयर करने वाले हैं, काम बांटने में लोग हैं, खुशियां बांटने के लिए लोग हैं, एक सपोर्ट सिस्टम बन जाता है। मान लो आप ऑफिस से लेट हुए तो आपको पता है कि खाना तैयार होगा। एक Nuclear फैमिली में अगर पति पत्नी दोनों काम कर रहे हैं तो ये हमेशा पॉसिबल नहीं है।
JOINT फैमिली में यह है कि इनकम ज्यादा होती है क्योंकि काम करने वाले ज्यादा होते हैं। दोबारा एक सपोर्ट सिस्टम बन जाता है अच्छे और बुरे समय में। हाँ, इसमें प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। मान लो अगर कोई परिवार वाला दूसरे से ज्यादा कमाता हो और फिर प्राइवेसी भी मुश्किल हो जाती है। एक NUCLEAR फैमिली में जिम्मेदारियां कम होती हैं तो खर्चे भी कम, जेलेसी भी नहीं होती जितनी कि एक JOINT फैमिली में आ सकती है। दोस्तों, खुद की बात करूं तो ऐसे वातावरण में बड़े होके मुझे पहले ही बेनिफिट्स मिले क्योंकि दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव इश्यूज में सपोर्ट मिला। एक स्टेबिलिटी और कंसिस्टेंसी मिली मुझे छोटे उम्र में, जिससे मैं आगे जाकर एक बहुत ही पॉजिटिव इंसान बना। प्रॉब्लम सॉल्विंग में, घर के कामों में, लोगों से इंटरैक्ट करने में। अब इंडिया में पैदा होके यहां अपनी स्कूल की एजुकेशन कंप्लीट करके मैं फिर भी एक काफी वेस्टर्न एनवायरनमेंट में पला हूं। मेरा मतलब है कि एक NUCLEAR फैमिली में बाकी रिलेटिव से काफी दूर, क्योंकि मोस्टली हमारी फैमिली अमेरिका में सेटल्ड है। I would say almost 90% यहां इंडिया में पैदा हुए थे, लेकिन मेरे पेरेंट्स और एक अंकल को छोड़कर सब स्कूल या रिटायरमेंट के बाद अमेरिका चले गए। और मैं अपने आप को खुशकिस्मत समझता हूं कि मुझे फ्रीडम मिली अपने सोच विचार बनाने में, और इसके लिए भी के कोई पाबंदी नहीं लगाई गई मुझ पे। दोस्तों, WEST में इंडिपेंडेंस बहुत ज्यादा होता है। मैं किसी भी इंसान को यूएसए में नहीं जानता जिनके पास कुक या मेड हो। वहां सिर्फ बहुत ही रईस लोग ऐसे खर्चे उठा सकते हैं। मेरी जितनी भी फैमिली है वहां, वो अपने सब्जियां और ग्रोसरीज खुद खरीदते हैं, अपने हाथ से खाना बनाते हैं, अपने घर की सफाई करते हैं, अपनी गाड़ी की सफाई करते हैं। मुझे याद है जब मैं वहां रहता था अपने अंकल के यहां और फिर अपनी बुआ के घर पे कुछ समय के लिए, तो बेडशीट्स हम खुद लगाते थे, बर्तन हम खुद मांजते थे, कूड़ा हम खुद बाहर डालते थे, वैक्यूम क्लीनिंग हम खुद करते थे, और समर्स में स्नो विंडोज हटा के हम स्टोरेज रूम से एसी खुद उठा के लगाते थे। अब दोस्तों, ऐसा नहीं है कि NUCLEAR फैमिलीज अपने माता पिता से प्यार नहीं करते। मेरी खुद की फैमिली में, जो ज्यादातर अमेरिका में रहती है, तकरीबन हर परिवार में 3 बच्चे हैं और वो पेरेंट्स अपने माता पिता से दूर नहीं रहते। 1 या 2 घंटे की ड्राइव में ही एक दोनों से मिल लेते हैं और साल में 3-4 बार तो मिलते हैं त्योहार में या फिर बच्चों की स्कूल की छुट्टियों में। और जब भी सारे रिश्तेदार एक साथ मिलते हैं तो ये एक बड़ा जश्न सा माहौल होता है। मुझे याद है कुछ साल पहले हमारी शादी के बाद मैं और मेरी वाइफ मेहा अमेरिका गए थे। वहां फोर्थ ऑफ जुलाई को मेरी बुआ के एक कैबिन में गए थे हम सारे, तकरीबन 20-22 लोग एक आइलैंड पे। वहां इतने सारे परिवार के सदस्य को एक साथ खाते पीते खेलते पटाखे फोड़ते हुए देख के मेहा ने कहा कि यार ये कितनी खुश फैमिली है।
और ये बिल्कुल सही है। मेरे एक्सपीरियंसेस में पेरेंट्स से अलग रहकर किसी का ज़्यादा प्यार या इज्जत कम नहीं होता। मेरी फैमिली बहुत ही इंडिपेंडेंट है, लेकिन इतनी टच में रहती है कि वो गैप ज़्यादा महसूस नहीं होता। दोस्तों, ये ऑफ कोर्स मेरे खुद के एक्सपीरियंसेस हैं, सबके साथ ऐसा नहीं होता। क्या रहे आपके एक्सपीरियंसेस? ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। I'd love to hear from you. अगली मुलाकात तक स्टे सेफ, स्टे हैप्पी, जय हिंद।